हेलो फ्रेंड्स, आज हम बात करने वाले हैं और एक नए ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सेट के बारे में जो कि Biology के हैं और ये जो है सेट नंबर एट है। और यदि आप इसी तरह के किसी भी सब्जेक्ट के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन सेट को देखना चाहते हैं तो वीडियो के playlist में जाकर देख सकते हैं। और यदि आप हमारे हर अपडेट से जुड़े रहना चाहते हैं तो अभी चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन को प्रेस करें। तो चलिए स्टार्ट करते हैं। पहला क्वेश्चन है, निम्नलिखित में से किस एक जीव में पसलियों की संख्या सबसे अधिक चौबीस होती है? मगर, मानव, मत्स्य, सांप। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा मानव, यानी पसलियों की संख्या बारह जोड़ी चौबीस होती है किसमें? मानव में। अगला प्रश्न है, आयोडीन युक्त हार्मोन है एड्रीनेलिन, इंसुलिन, थायरोक्सिन, इसमें से कोई नहीं। तो जो है आयोडीन युक्त जो हार्मोन होता है वो होता है थायरोक्सिन हार्मोन, ये थायराइड ग्रंथि से जो है निकलता है। मानव शरीर में पृच्छ कौन सी संरचना में संलग्न होता है? क्षुद्रांत, बृहदांत, आमाशय, पित्ताशय। तो इसका सही आंसर हो जाएगा बृहदांत, यानी कि बड़ी आंत में। अगला प्रश्न है, सामान्य व्यक्ति में दिल की धड़कन की औसतन दर होती है बिरासी बार, जो है बिरानवे, बहत्तर या फिर नब्बे। तो इसका सही आंसर हो जाएगा बहत्तर। अगला प्रश्न है, संपूर्ण शरीर के द्रव्यमान का कितने प्रतिशत रक्त की मात्रा होती है? आठ प्रतिशत, सात प्रतिशत, ग्यारह प्रतिशत, तेरह प्रतिशत। तो इसका जो सही आंसर होगा वो होगा सात परसेंट, यानी कि टोटल द्रव्यमान का सेवन परसेंट जो है ब्लड होता है शरीर में। अगला प्रश्न है, रक्त जमने में किस तत्व की मुख्य भूमिका होती है? M G, C A, F E, C U, यानी मैग्नीशियम, कैल्शियम, आयरन या कॉपर। तो इसका सही आंसर हो जाएगा कैल्शियम। अगला प्रश्न है, यदि किसी व्यक्ति की रुधिर वाहिकाओं की त्रिज्या कम हो जाए तो उसका रक्तदाब, यानी जो है वाहिका यानी नली की त्रिज्या कम हो जाए तो व्यास भी घटेगा, यानी सिकुड़ जाए तो क्या होगा? बढ़ेगा, घटेगा, उतना ही रहेगा। पुरुषों में बढ़ेगी और महिलाओं में घटेगा। तो इसका सही आंसर हो जाएगा बढ़ेगा। यानी यदि किसी व्यक्ति की रुधिर वाहिकाओं की त्रिज्या कम हो जाए तो उसका दाब जो है, प्रेशर जो है बढ़ जाएगा। अगला प्रश्न है, निम्नलिखित में से कौन सी मानव हार्मोन में आयोडीन मिश्रित होता है? ऑक्सीटोसिन, थायरोक्सिन, प्रोजेस्टेरोन और इसमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा थायरोक्सिन हार्मोन में जो है आयोडीन मिला हुआ होता है। अगला प्रश्न है, निषेचित अंडाणु के इम्प्लांटेशन के लिए गर्भाशय कौन सा हार्मोन तैयार करता है? ऑक्सीटोसिन, प्रोलैक्टिन, एस्ट्रोजन, इसमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा जो है एस्ट्रोजन हार्मोन। मनुष्य के शरीर में पेशियों की कुल संख्या कितनी है? 600, 630, 639 या छह सौ तिरपन। तो टोटल जो पेशी होता है वो होता है छह सौ उनचालीस। अगला प्रश्न है, मनुष्य में मेरुदंड से कितनी जोड़ी तंत्रिका निकलती है? जो है बारह, तेरह, इकतीस, पैंतीस। तो इसका सही आंसर हो जाएगा इकतीस। यानी मनुष्य के मेरुदंड से कितनी जोड़ी तंत्रिका निकलती है? तो इकतीस जोड़ी। प्रतिवर्ती क्रियाओं का नियंत्रण केंद्र कहाँ पर है? अनुमस्तिष्क में, कशेरुक रज्जु में, तंत्रिका कोशिका में, प्रमस्तिष्क में। तो इसका सही आंसर हो जाएगा कोशिका रज्जु में। संसार का सबसे बड़ा परितंत्र है घास स्थल, सागर, वन और इसमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा सागर। यानी सबसे बड़ा इकोसिस्टम बोला गया है, पारितंत्र कौन सा है? तो हो जाएगा समुद्र यानी सागर हो जाएगा। अगला प्रश्न है, वायु एवं जल की क्रिया द्वारा भूमि का हटाव क्या कहलाता है? अपरदन, लवण भवन, कैल्सी भवन या जीवाश्म भवन। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा अपरदन, यानी हवा और जो है जल के द्वारा मिट्टी का एक जगह से दूसरे जगह जाना अपरदन कहलाता है। हाइड्रोफाइट कहते हैं एक जलीय पौधा को, एक सामूहिक जानवर को, एक पौधीय रोग को या इसमें से कोई नहीं। तो हाइड्रोफाइट जो ही जो भी होता है वो जलीय पौधा, जितने सारे जलीय पौधा है उनको जो है हाइड्रोफाइट कहा जाता है। तो इसका सही आंसर हो जाएगा जलीय पौधों को। निम्नलिखित में से कौन सा पौधा मरुद्भिद है, यानी मरुस्थल में उगने वाला है? अमरबेल, नीम, करील, सरसों। तो ये करील। अगला है, पर्यावरण के अजैव अवयव का उदाहरण है वनस्पति, जानवर, वायु, सभी। तो इसका सही आंसर हो जाएगा वायु, ये अजैव अवयव है, यानी इसमें कोई जो है जैव अवयव नहीं है। अगला प्रश्न है, सौर ऊर्जा का सबसे बड़ा यौगिकीकरण कौन है? कवक, हरे पौधे, प्रोटोजोआ, बैक्टीरिया। तो इसका सही आंसर हो जाएगा हरे पौधे। एपिफाइट्स ऐसे पौधे होते हैं जो अन्य पौधों पर निर्भर करते हैं, भोजन हेतु, जल हेतु, छाया हेतु या यांत्रिक मदद हेतु। तो जितने सारे एपिफाइट हैं वो नियंत्रित करते हैं, जो एक दूसरे पर निर्भर होते हैं, जो है यांत्रिक मदद हेतु। अगला प्रश्न है, रेगिस्तान में पैदा होने वाले पौधे कहलाते हैं, हाइड्रोफाइट्स कहलाते हैं, जीरोफाइट्स कहलाते हैं, एपिफाइट्स कहलाते हैं या मेसोफाइट्स कहलाते हैं। तो रेगिस्तान में जितने सारे पौधे होते हैं वो उनको जीरोफाइट्स कहा जाता है। पारिस्थितिक के निकेत की संकल्पना को प्रतिपादित किया था सी सी पार्क ने, ग्रिनल्स ने, डार्विन ने, इसमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा ग्रीनलैंड्स ने।
सबसे अस्थायी पारिस्थितिकी तंत्र है वन, घास का मैदान, रेगिस्तान, समुद्र। तो सबसे अस्थायी जो है वो होता है समुद्र। अगला है, निम्नलिखित में से कौन सा कृषि कार्य पर्यावरणीय दृष्टि से उपयुक्त है? कार्बनिक कृषि, किस्मों का उत्पादन, स्थानांतरित कृषि, इसमें से कोई नहीं। तो ये जो है कार्बनिक कृषि जो है उपयुक्त, पर्यावरणीय दृष्टि से जो है ये उपयुक्त होता है। आगे, धूल प्रदूषण को रोकने के लिए उपयुक्त वृक्ष है सीता अशोक, नीम, पॉपुलर, महुआ। तो इसका सही आंसर होगा नीम का वृक्ष। वैश्विक तापन के फलस्वरूप हो सकता है समुद्र तल में वृद्धि, तटरेखा में परिवर्तन, फसल के स्वरूप में परिवर्तन, या इसमें से कोई नहीं। तो इसका जो सही आंसर हो जाएगा वो हो जाएगा तटरेखा में परिवर्तन। मानव जनित पर्यावरण प्रदूषण कहलाते हैं पीड़ाहारी, प्रतिजैविक, परजैविक या इसमें से कोई नहीं। तो ये सभी कहलाते हैं परजैविक कहलाते हैं। अगला प्रश्न है, ऊर्जा के किस रूप में प्रदूषण की समस्या नहीं होती है? कोयला, पेट्रोल, परमाणु या सौर। तो इसका सही आंसर होगा सौर ऊर्जा। अगला है, निम्नलिखित में कौन अधिकतम ध्वनि प्रदूषण का कारण है? जेट उड़ान, पॉप संगीत, निर्वाचन सभाएं या इसमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा जेट उड़ान। ये जो है अधिकतम ध्वनि प्रदूषण उत्पन्न करता है। मानव त्वचा का अध्ययन करने वाली विज्ञान की शाखा क्या कहलाती है? डर्मेटोलॉजी, बायोकेमिस्ट्री, फिजियोलॉजी या एनाटॉमी। तो ये कहलाती है डर्मोलॉजी। यानी हड्डियों का अध्ययन विज्ञान की किस शाखा के अंतर्गत किया जाता है? ओरोलॉजी, सेरोमोलॉजी, ऑस्टियोलॉजी या इसमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर होगा ऑस्टियोलॉजी। ऑस्टियोलॉजी के अंतर्गत हड्डियों का अध्ययन किया जाता है। जीवों के संक्रमण के विरुद्ध प्रतिरोध का अध्ययन किया जाता है। इम्यूनोलॉजी, हीमोलॉजी, पैथोलॉजी या इसमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा इम्यूनोलॉजी। अगला प्रश्न है, रक्त में एंटीबॉडी एवं एंटीजन के अध्ययन को क्या कहते हैं? बायोलॉजी, हिस्टोलॉजी, गायनेकोलॉजी या सोरोलॉजी। तो इसको बोला जाता है सोरोलॉजी। मछलियों से संबंधित अध्ययन कहलाता है लेपिडेरियोलॉजी, सेक्रेटोलॉजी, इक्थियोलॉजी या इसमें से कोई नहीं। तो वो कहलाता है इक्थियोलॉजी। वंशागति के नियमों के अध्ययन को कहते हैं वर्गीकरण विज्ञान, पारिस्थितिकी, कोशिका विज्ञान या अनुवांशिकी। तो इसको बोला जाता है अनुवांशिकी।
वातावरण को सुधार कर नस्ल सुधारना कहलाता है। यूथेनिक्स, जीवाश्म विज्ञान, यूजेनिक्स या इसमें से कोई नहीं। तो ये यूथेनिक्स कहला जाता है। कैंसर संबंधी रोगों का अध्ययन कहलाता है ऑन्कोलॉजी, ऑर्गेनोलॉजी, सोरोलॉजी या न्यूरोलॉजी। तो कैंसर संबंधी अध्ययन जो है ऑन्कोलॉजी कहा जाता है। जेनेटिक्स में किसका अध्ययन किया जाता है? कोशिका का, मांसपेशियों का अध्ययन, निंद्रा का अध्ययन, अनुवांशिकता एवं गुणसूत्र। तो इसका सही आंसर हो जाएगा अनुवांशिकता एवं गुणसूत्र। पारिस्थितिक विज्ञान इकोलॉजी का किससे संबंध है? कोशिका संरचना, शरीर संरचना और वातावरण, तंतु, चिड़िया। तो इसका सही आंसर होगा शरीर संरचना और वातावरण। जनसंख्या का अध्ययन कहलाता है Geography, कार्टोग्राफी, डेमोग्राफी, इसमें से कोई नहीं, डेमोग्राफी। रेबीज के टीके की खोज किसने की थी? जेनर, डार्विन, लिस्टर, पाश्चर। तो इसका सही आंसर हो जाएगा पाश्चर। आधुनिक एंटीसेप्टिक सर्जरी का जनक कौन है? लिस्टर, हार्वे, पाश्चर या जेनर। तो आधुनिक एंटीसेप्टिक का जो जनक है वो है लिस्टर। किसके द्वारा अनुवांशिकता के विज्ञान को अनुवांशिकी कहा गया? कॉरेंस के, वाटसन, मूलर, मेंडल। तो ये जो कहा गया था वाटसन के द्वारा कहा गया था। सही आंसर वाटसन। अगला प्रश्न है, रक्त समूह का आविष्कारक है Landsteiner, Louis Pasteur, Robert Koch या इसमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा लैंडस्टीनर। अगला प्रश्न है, हृदय का पहला प्रतिस्थापन किसके द्वारा किया गया? Doctor Louis Pasteur, doctor William Harvey, doctor Christian Barnard और इसमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर होगा doctor Christian Barnard. Edward Jenner निम्नलिखित में से किस रोग से जुड़े हैं? लकवा, ज्वर, विसूचिका या चेचक? चेचक। विकास का सिद्धांत किसके द्वारा प्रतिपादित किया गया था? अरस्तु, डार्विन, पाश्चर, मेंडल। तो विकास का सिद्धांत जो प्रस्तुत किया गया था वो था डार्विन के द्वारा। अगला है, हिस्टोलॉजी शब्द का सर्वप्रथम प्रयोग किसने किया था? मेमन ने, स्लाइडन ने, रॉबर्ट हुक ने, मेयर ने। तो जो है हिस्टोलॉजी शब्द का जो सबसे पहले प्रयोग किया था वो किया था मेयर ने।
किस प्रकार के ऊतक शरीर की सुरक्षा कवच का कार्य करते हैं? एपिथेलियम ऊतक, संयोजी ऊतक, पेशीय ऊतक, इसमें से कोई नहीं। तो इसका सही आंसर हो जाएगा एपिथेलियम ऊतक। निम्नलिखित में से कौन सा ऊतक घाव भरने में सहायक होता है? तंत्रिका ऊतक, एपिथेलियम ऊतक, पेशीय ऊतक या संयोजी ऊतक। तो घाव भरने में जो सहायक होता है वो होता है एपिथेलियम ऊतक। तो दोस्तों अभी के लिए बस इतना ही, मिलते हैं जल्द ही एक नए अपडेट के साथ। अगर वीडियो अच्छा लगे तो वीडियो को लाइक करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। जय हिंद, वंदे मातरम।